गुड मारिंग बच्चो आज मैं आप लोग को डेज बताने वाली हूं कि डेज कैसे कॉंट करना है ओके आपको अपनी फिंगर के हिमाधियन से डेज याद करने हैं ठीक है बच्चो तो देखो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक फिगर्स भी आप लोग के सामने प्रजेंट कर यहां से जो होता ना इसे देखो ऐसे फिंगर को कर लो अपने हैंड पे ही एक स्केज पैंड के थ्रू से बनाओ याद हो जाएगा यह आपका होता है जैन्वरी 31 डेज होते हैं बीच का जो होता है वह होता है फैवरी 28 या 29 यहां फिंगर पे भी देखो यह है ना 28 या 29 और सारे जितने होते हैं वो 31 और 30 के रेंज में चलते हैं तो पहले जैन्वरी हो गया यहां 31 चीक है फैब हो गया बीच का 28 या 29 ओके मार्च हो गया अब अब ध्यानी 31 डॉन अपरेल 30 डेज ओके में 31 डॉन जून हो गया एंड जुलाई 31 और अगस्त भी बिटा होता है आपका 31 ओक्टूबर ठीक है यहां पर आपका ओक्टूबर भी आ गया ठीक है फिर बीच में नवंबर ठीक हो गया एंड उसके बाद आपका डीश्यमबर ठीक है ओके डन तो ऐसे आप लोगो ध्यान रखना है बिटा सबसे पहले जैन्वरी अप 31 डेज बीच का डाउन है फैब औ यह आपका अफ़ला गया 31 में ठीक है में फिर डाउन आपका गया जून एंड जुलाई और अगस्त बटा दोनों 31 होते हैं ठीक है फिर यही से यही पर आजो 31 के बाद डाउन हो गया 30 सैप्टूबर फिर अब यह आपका हो गया ओक्टूबर डाउन नवंबर अब तो डिशंबर आपका 31 का होता ओके मेरी प्यारे बच्चो आई होप समझ आ रहा हो इसमें भी आप देख लो 31 यह बीच का था 28 और 29 फैब 31 मार्ट अप्रेल ठीक है डाउन अप एंड में डाउन जून एंड जुलाई अगस्त सेम राइट कि दर से बापास आ जो यहाँ पर इसकेज़ पेंसे लेके हैंड पर करके प्रैक्टिस कर लेजे राइट अच्छा से याद हो जाएगा एंड जुलाई अगस्त बोथ 31 डेज राइट यह आपको ध्यान रखना है पुछा भी जाता है कि कौन ऐसे मन्त है जिसमें 31 डेज आते राइट अगस्त आ जुलाई करे अपने फ्रैंड को सेर कर दीजेगा वीडियो को लाइक कर लेजेगा बच्छो बाइटेक क्या हाव अनाइस टे बाबाइ